हेलो और वेलकम स्टूडेंट, स्वागत है आपका करण सर फार्मा क्लासेस में। और आज हम बात करेंगे, थंबनेल से आप समझ गए होंगे कि आज हम डिस्कशन करेंगे SN2 reaction की मैकेनिज्म के बारे में कि रिएक्शन कैसे चल होती है, इसकी मैकेनिज्म क्या होती है। SN2 का फुल फॉर्म होता है बाईमोलिकुलर न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। तो यहाँ पर बाईमोलिकुलर है मतलब इस रिएक्शन की मैकेनिज्म या ये जो रिएक्शन होती है बेसिकली उसमें दो कंपोनेंट जो होते हैं वो इस रिएक्शन के अंदर पार्टिसिपेट करते हैं, इसीलिए इस रिएक्शन को बाईमोलिकुलर बोला जाता है। और ये reaction basically primary halo alkanes के द्वारा शो की जाती है। तो हम जब इस, इसकी मैकेनिज्म को समझेंगे तो हमने जो एग्जांपल लिया है वो भी हमने प्राइमरी हेलो एल्केन का ही लिया है। तो देखिए यहाँ पर हम समझते हैं यहाँ पर क्या हो रहा है। तो देखिए हम यहाँ पर समझते हैं कि यहाँ पर क्या हो रहा है। बहुत ही सिंपल और इजी वे में हम समझेंगे। तो मैंने एग्जाम्पल लिया है हेलो एल्केन का C S three B R और जो के ओ एच के साथ रिएक्ट कर रही है वाटर की प्रेजेंस में और बन रहा है C S three O H methyl alcohol और के बी आर पोटेशियम ब्रोमाइड। तो यहाँ पर हो क्या रहा है, एक चीज आपको याद रखनी है कि जब भी आपकी सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होती है, जी हाँ, तो वहां पर के ओ एच के साथ वाटर का प्रेजेंस होना जरूरी है। जी हाँ, अगर के ओ एच के साथ वाटर प्रेजेंट होगा, वाटर प्रेजेंट होगा तो सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होगी, और अगर वाटर प्रेजेंट नहीं होगा उसकी जगह अगर C H two O H ethanol present होगा तो वहां पर आपकी एलिमिनेशन रिएक्शन होगी। तो जब भी सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होती है तो के ओ एच वाटर के साथ प्रेजेंट होना चाहिए, या आप कह सकते हैं कि एक्वस के ओ एच के प्रेजेंस में ही सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होती है। तो यहाँ पर क्या होना चाहिए, इसकी मैकेनिज्म को समझते हैं। बहुत ही सिंपल मैकेनिज्म है, केवल सिंगल स्टेप के अंदर इसकी मैकेनिज्म कंप्लीट हो जाती है। तो यहाँ पर मैंने ये लिख दिया है C S three B R carbon और ये तीन हाइड्रोजन। आपको ये तीनों हाइड्रोजन मैंने अलग अलग तरीके से शो किए क्योंकि ये तीनों अलग अलग प्लेन के अंदर है। जी हाँ, ये वाला जो हाइड्रोजन है जो मैंने डैश से शो किया है ये कार्बन के पीछे है, ये वाला जो है ये कार्बन के आगे की तरफ है और ये कार्बन के सिम प्लेन में है। मतलब आप इस तरीके से इसको देख सकते हैं, एक हाइड्रोजन पीछे है, एक हाइड्रोजन आगे है और एक कार्बन के साथ उसी के प्लेन के अंदर है। मतलब ये थ्री डी मोड में कार्बन जो है वो एग्जिस्ट करते हैं। तो यहाँ पर जो है ब्रोमीन है, ठीक हो गई बात। ब्रोमीन जो है वो हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव कंपोनेंट होता है, इसलिए इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आ गया है, कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज होगा। अब यहाँ पर जो हमारा न्यूक्लियोफाइल होगा जो कि है OH, जी हाँ, OH जो है वो हमारा न्यूक्लियोफाइल है, वो कार्बन पे अटैक करेगा। बट यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज आपको देखनी पड़ेगी कि OH जो न्यूक्लियोफाइल है वो कार्बन से पीछे की तरफ अटैक कर रहा है, ब्रोमीन की साइड से नहीं आ रहा है। मतलब ब्रोमीन जो है वो आगे की तरफ है और OH जो है वो पीछे की तरफ से आ रहा है। उसका रीजन ये है क्योंकि हाइड्रो जो हमारा OH है, जो न्यूक्लियोफाइल है, उसके पास भी नेगेटिव चार्ज है, जो ब्रोमीन है वो भी वो भी नेगेटिवली चार्ज है। तो अगर OH आगे से आगे की तरफ से आएगा तो ब्रोमीन क्या करेगा, जो कि दोनों नेगेटिव नेगेटिव चार्ज होंगे तो दोनों एक दूसरे को रिपल्स करेंगे, एक दूसरे को दूर भगाएंगे, आकर्षित बिल्कुल भी नहीं करेंगे। इसीलिए OH इत, इतनी दूरी मेंटेन करेगा कि वो ब्रोमीन से ज़्यादा से ज़्यादा दूरी मेंटेन करे, इसलिए वो ना यहाँ से आ रहा है ना यहाँ से आ रहा है, बिल्कुल उसके पीछे से आ रहा है, 180 डिग्री का एंगल मेंटेन कर रहा है और OH जो है वो कार्बन से आके जुड़ रहा है। यहाँ पर आप देखेंगे तो ब्रोमीन भी जुड़ा हुआ है, OH भी जुड़ा हुआ है। ये एक ऐसी स्टेट होगी जहां पर OH आयन कार्बन से जुड़ेगा और ब्रोमीन आयन बाहर निकलेगा। इस स्टेट को बोला जाता है ट्रांजिशन स्टेट। मतलब एक कंडीशन ऐसी भी आती है कि कार्बन से OH और ब्रोमीन दोनों साथ में जुड़े हुए होते हैं, OH जुड़ने वाला होता है और ब्रोमीन निकलने वाला होता है। तो इस स्टेट को हम क्या बोलते हैं, ट्रांजिशन स्टेट। अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो OH जो है वो कार्बन से जुड़ चुका है और ब्रोमीन जो है वो अब निकल चुका है। यहाँ पर एक चीज़ ध्यान देने वाली है कि पहले ब्रोमीन आगे की तरफ जुड़ा था, मतलब जो हमारा न्यूक्लियोफाइल था, जो या कह सकते हैं कि जो नेगेटिवली चार्ज कंपोनेंट था वो पहले आगे की तरफ जुड़ा था, अब पीछे की तरफ जुड़ गया है। इसीलिए इसको बोला जाता है umbrella flip inside out. Umbrella flip inside out का मतलब ये होता है, इसका मतलब ये है कि जब आपने देखा होगा कि जब हम बरसात में चलते हैं तो बरसात में अगर हवा इस तरफ से आ रही है तो हम अपनी छतरी को यूं करके चलते हैं, बट अगर आप हवा के विपरीत अपनी छतरी को यूं करेंगे तो छतरी अपने आप पलट जाती है, उसे बोला जाता है अम्ब्रेला का फ्लिप होना। तो यहाँ पर भी एक तरह के फ्लिप हो गया है, पहले नेगेटिव चार्ज यहाँ लगा हुआ था, अब बिल्कुल पीछे की तरफ हो गया, मतलब बिल्कुल अपोजिट डायरेक्शन में हो गया है। इसको अभी हम आगे और कंटिन्यू, जब मैं आपको इसकी STEREOCHEMISTRY समझाऊंगा तो वहां पर मैं आपको इसका मतलब भी समझाऊंगा, क्योंकि अम्ब्रेला फ्लिप्ड इनसाइड आउट को वॉल्डन इन्वर्जन भी बोला जाता है। इसको क्यों बोला जाता है तो इसको हम थोड़ा सा STEREOCHEMISTRY के अंदर और डिस्कस करेंगे, बट बिल्कुल सिंपल है इसकी रिएक्शन मैकेनिज्म, केवल एक ही स्टेप के अंदर हो रही है, ट्रांजिशन स्टेट डेवलप हो रही है और यहाँ पर आपका OH लग रहा है और Br हट रहा है और ये अपोजिट डायरेक्शन में जुड़ रहा है, मतलब पीछे की तरफ जुड़ रहा है। तो चलिए अब हम बात करते हैं इसकी STEREOCHEMISTRY के बारे में SN2 MECHANISM में। तो STEREOCHEMISTRY में हमने एग्जांपल लिया है 2 ब्रोमो ऑक्टेन का, जो कि एक्वस KOH के साथ रिएक्ट कर रहा है। तो यहाँ पर मैंने 2 ब्रोमो ऑक्टेन लिख दिया है। OH जो है वो इसके पीछे की तरफ से रिएक्ट कर रहा है, अटैक कर रहा है, और यहाँ पर OH जो है वो यहाँ पर जुड़ता है, ट्रांजिशन स्टेट आती है, उसके बाद OH जुड़ जाता है और ब्रोमीन जो है वो पोटेशियम के साथ निकल के KBr बना लेता है। तो इस प्रोसेस को बोला जाता है अम्ब्रेला फ्लिप्ड इनसाइड आउट, या ऐसे बोला जाता है वॉल्डन इन्वर्जन। सीधे साधे शब्दों में बोले तो SN2 reaction के अंदर जो प्रोडक्ट बनता है वो सबस्ट्रेट का उल्टा बनता है, मतलब इसमें जो न्यूक्लियोफाइल जुड़ता है वो हमेशा पीछे से जुड़ता है। तो इसको वॉल्डन इन्वर्जन क्यों बोला जाता है? तो अगर हम इसका नोमेनक्लेचर करें तो नोमेनक्लेचर के अंदर जो हम इसकी नंबरिंग करना स्टार्ट करेंगे तो जो हाईली हाई मॉलिक्यूलर वेट वाला कंपोनेंट होता है वहां से हम गिनती करना स्टार्ट करते हैं। तो अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आएगा सबसे पहले ब्रोमीन, फिर ऑक्टेन, फिर इस तरफ से हम चलेंगे तो यहाँ पर जो ये जो मूवमेंट हो रहा है ये क्या हो रहा है, लीवो रोटेटरी हो रहा है। ठीक हो गई बात। अगर हम यहाँ पर देखें तो फिर हम यहाँ से गिनती करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है, और यहाँ पर जो मूवमेंट हो रहा है वो हो रहा है डेक्स्ट्रो रोटेटरी। तो एक तरीके से दोनों का मतलब सबस्ट्रेट का और प्रोडक्ट का जो मूवमेंट है या जो इसके अंदर जो रोटेशन हो रहा है वो अपोजिट हो रहा है, इसीलिए इसको वॉल्डन इन्वर्जन बोला जाता है कि यहाँ पर जो आपका रोटेशन होता है वो एक तरीके से चेंज हो जाता है। तो यहाँ पर जो मूवमेंट हो रहा है वो एंटी क्लॉकवाइज हो रहा है और यहाँ पर जो मूवमेंट हो रहा है वो क्लॉकवाइज हो रहा है। तो ये हमेशा आपको SN2 reaction mechanism के अंदर मिलेगा कि यहाँ पर जो प्रोडक्ट बनता है वो हमेशा उल्टा बनता है। ये इस तरीके से भी आप उसको याद कर सकते हैं, जो उसके रोटे, उसके अंदर जो रोटेशन होता है वो चेंज हो जाता है, इसीलिए इसको बोला गया है वॉल्डन इन्वर्जन। तो चलिए हम SN2 reaction mechanism के आखिरी पॉइंट के ऊपर डिस्कशन करते हैं, वो है reactivity of alkyl halides towards SN2 reactions. तो ये देखिए यहाँ पर जो SN2 reactions होती है, अगर आपने इसकी मैकेनिज्म को सिस्टमेटिक वे में समझा है तो REACTIVITY बहुत ईजी वे में समझ में आएगी। तो यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा रिएक्टिव होता है वो होता है मेथाइल हेलाइड, उसके बाद होता है alkyl halide, primary alkyl halide, फिर सेकेंडरी एल्काइल हेलाइड और टर्शियरी एल्काइल हेलाइड। ये सबसे कम रिएक्टिव होता है। उसको क्या रीज़न है हम देखते हैं। तो देखिए हम मेथाइल हेलाइड की बात करते हैं तो यहाँ पर ब्रोमीन जुड़ा है और तीनों तरफ हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं। वहीं अगर हम बात करें एल्काइल हेलाइड की तो यहाँ पर हाइड्रोजन जुड़ा है, एक न्यूक्लियोफाइल आके जुड़ गया है और नीचे हाइड्रोजन जुड़ा है। फिर सेकेंडरी में एक मेथिल ग्रुप आ गया है, OH जुड़ा है, फिर एक हाइड्रोजन जुड़ा है और आखिरी में दो मेथिल ग्रुप जुड़े हैं और एक न्यूक्लियोफाइल जुड़ा है। तो यहाँ पर होता यह है कि ये सबसे ज़्यादा रिएक्टिव क्यों है, उसका रीज़न ये होता है कि जब कोई भी न्यूक्लियोफाइल यहाँ पर अटैक करने की कोशिश करेगा तो आप देखेंगे तो यहाँ पर दो हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं, मतलब यहाँ पर किसी भी टाइप के स्पेस बिल्कुल खाली पड़ा है, कोई भी आए और आके कार्बन से आके जुड़ जाए कोई दिक्कत नहीं है। हाइड्रोजन ने ज़्यादा स्पेस नहीं लिया हुआ है, आराम से कोई भी कंपोनेंट आएगा और जुड़ जाएगा, किसी भी टाइप का यहाँ पर अवरोध इस नहीं हो रहा है। अगर आप यहाँ देखेंगे तो यहाँ पर हल्का सा अवरोध स्टार्ट हुआ क्योंकि अब कार्बन से तीन हाइड्रोजन जुड़ गए, मेथिल आके जुड़ गया है, तो अब इसका, इसने क्या करा, एक बहुत बड़ा स्पेस ऑक्यूपाई कर लिया क्योंकि कार्बन से फिर तीन हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं। तो यहाँ पर अगर कोई न्यूक्लियोफाइल आएगा तो उसको बहुत दिक्कत होगी, या आगे तो ब्रोमीन जुड़ा हुआ है तो यहाँ से तो आ नहीं सकता है, आना उसको यहीं से पड़ेगा, ऊपर OH जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पर अब सी एस थ्री आ गया है तो और ज़्यादा दिक्कत आएगी। और अगर आप यहाँ देखें तो यहाँ पर तो और दिक्कत है क्योंकि अब यहाँ पर दो सी एस थ्री आ गया है, मतलब ये आने वाले न्यूक्लियोफाइल को जो भी इसके साथ जुड़ने की कोशिश करेगा उसको ये क्या करेंगे, रिपल्स करेंगे, दूर भगाएंगे। तो सबसे कम REACTIVITY जो होगी वो थर्ड डिग्री एल्काइल हेलाइड की होगी। वहीं जो सबसे ज़्यादा रिएक्टिव होगा वो होगा आपका वन डिग्री एल्काइल हेलाइड। देखिए इस, इसका ये एक तरीके का इफेक्ट कहलाता है। यहाँ पर क्या होता है कि जो ये सारे कंपोनेंट होते हैं ये आने वाले मॉलिक्यूल को जो कि कार्बन के साथ जुड़ना चाहता है उसको हिंड्रेंस करते हैं, मतलब उसको दूर भगाते हैं। तो it is called steric hindrance effect. तो ये एक स्टेरिक हिंड्रेंस इफेक्ट कहलाता है जिसकी वजह से कोई भी नया मॉलिक्यूल जो है वो कार्बन से आके नहीं जुड़ पाता है, क्योंकि यही सारे एक तरीके से स्टेरिक हिंड्रेंस का मतलब ये हो गया कि यहाँ पर इतनी ज़्यादा भीड़ इकट्ठी हो जाती है, आप कह सकते हो कि ये कार्बन को घेर के बैठ जाते हैं तो किसी दूसरे नए मॉलिक्यूल को आने ही नहीं देते हैं। तो इस तरीके के इफेक्ट को क्या बोला जाता है, स्टेरिक हिंड्रेंस इफेक्ट। और यहाँ पर सबसे ज़्यादा रिएक्टिव कौन होगा, वन डिग्री एल्काइल हेलाइड, फिर होगा टू डिग्री एल्काइल हेलाइड और आखिरी में होगा थ्री डिग्री एल्काइल हेलाइड। उसका रीजन होगा स्टेरिक हिंड्रेंस इफेक्ट। मैंने आपको बता दिया स्टेरिक हिंड्रेंस इफेक्ट का मतलब क्या होता है, जरूरत से ज़्यादा लोगों का इकट्ठा हो जाना, या इतनी कार्बन के चारों तरफ इतनी ज़्यादा मॉलिक्यूल्स की भीड़ इकट्ठी हो गई है हाइड्रोजन्स की, जिसकी वजह से जो नया मॉलिक्यूल है वो कार्बन से रिएक्ट नहीं कर पा रहा है, उसके साथ नहीं जुड़ पा रहा है। तो ये था हमारा SN2 reaction की मैकेनिज्म, जहां पर हमने SN2 reaction की मैकेनिज्म को समझा, उसकी stereochemistry को समझा और साथ ही साथ हमने उसकी REACTIVITY को भी समझा। यहीं पे हम ये टॉपिक कंप्लीट करते हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट्स में मुझे जरूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए थैंक यू वेरी मच। आपके उज्जवल भविष्य की कामना करता हूँ और यूं ही बने रहिए मेरे साथ।